निवश्कार दोस्तों स्वागत है आपका ये bank nifty का analysis है, इसमें कुछ आपके साथ मैं share करना चाता था bank nifty ठीक है? बैंक निफ्टी का एनलेसिस है यहाँ पे काफी चीज इंपोर्टेंट है और अच्छा-कासा ट्रेड हमें आने वाले वीक्स में मिल सकता है कंडिशन जो मैं बोलता हूँ जैसा मैं बोलता हूँ अगर वो डेवलप होती है चार्ट पे उस परकार से ही प्रेडिक्ट हो पाती है जिसे इसाब से मुझे दिख रहा है तो एक अच्छा-कासा मूँव हम कैप्चर कर सकते हैं ठीक है चलिए शुरू करने से पहले ये एक बार टिस्क्लेमर को देखते हैं दोस्तों इसको जरूर पढ़िए इसको जरूर देखिए जो भी मैं बोल रहा हूँ मेरा परसनल भीव है बाइसल रिकमेंडेशन इस वीडियो के दुआरा किसी को नहीं दी जा रही है यहां पर सबसे पहले मैं आपको ले जाना चाहूंगा दोस्तों मंतली चार्ट थोड़ा सा समझेगा मुझे निफ्टी का चार्ट भी खुलना पड़ेगा इसकी में समझेगा थोड़ा सा नहीं हुपयाब क्या है यह मंत है आपका में मंत में में हुआ यह यह आपका जून जिसमें वो दॉसल ता था नीचे की तरफ हमने 46,000 के आसपास बैंगनिफ्टी को देखा था इसमें क्या है जुलाई मंत की जो कैंड़ल बनी है यह जो जुलाई मंत है जुलाई मन्त की जो candle बनी है, वो एक red color की candle बनी है, ये, और इसी में हमारा ATS भी आया है, ठीक है, अब यहाँ पर आप निफ्टी को देखेंगे इसी जगे, निफ्टी को अगर मैं monthly chart frame में लगाता हूँ, तो हमने जो ATS देखा है, वो हमने कौन से मन्त में देखा है, अगस् की पहली तारिक को, यहाँ जुलाई मन्त यह है भाई, यह है इसका जुलाई मन्त, विल्कुल टॉप पे close किया था, वो कितनी तेजी आई थी बहंकर, और टॉप लगाया हमने अगस्त मन्त में, है ना, बैंक निफ्टी को आप देखेंगे, तो बैंक निफ्टी उल्टी द अगस्त मन्त फॉलो कर रहा है, उस गिरावट को अगस्त का मन्त फॉलो कर रहा है, और वो एक ऐसी जगे ट्रेड कर रहा है, पचास हजार चारसो के आसपास, जो की इससे में जो चीज है, जो सच में में चीज है, जो असल में वीकनेस का कारण है, वो यह जो ग्रीन मन्त थ कौन सा जून वाला इसके ओपनिंग प्राइस के बिलो है यह सला कांडी है ठीक है यह लंका लगा रहा है इसकी जो लंका लगा रहा है वो यह लेवल लंका लगा रहा है देखे अगर आप थोड़ी से टेक्निकल की नॉलिज रखते हैं और मुझे काफी दिनों से अगर आप कर हैं मुना आपके साथ चीज यह बहुत बार शेयर करी है लेवल्स को लेके भी और पेटन्स को लेके भी ठीक है स्ट्रोंग होते हैं इस परकार से कैसे है मिनट्स आवर आवर, डेली, यह सबसे नीचे आते हैं, इनसे स्ट्रॉंग लेवल हो जाते हैं, वीकली लेवल, इनसे भी स्ट्रॉंग लेवल हो जाते हैं, मन्थली लेवल, जैसे जैसे टाइम फ्रेम बड़ा, उतना बड़ा स्ट्रॉंग लेवल, तो अभी जो हमारे सामने स्ट्रॉंगे का लेवल है, 24-530, जब तक निफ्टी इसके नीचे है, उसमें बाई साइड का व्यू नहीं बन सकता, ठीक है, ऐसे ही पैटन, मन्तली टाइम फ्रेम का पैटन सबसे स्ट्रॉंग होता है, वीकली टाइम फ्रेम का पैटन उससे थोड़ा सा नीचे, तभी आप देखेंगे डे अब एक स्टॉक ऊपर भाग जाता है, क्योंकि इस डेली पैटन के एडन सोल्टर से वीकली का अपवर्ड राइजिंग चैनल ज्यादा स्ट्रॉंग है, यहाँ पे मन्तली की यह जो ओपनिंग है, यह वाले मन्त की, क्योंकि भाई, यह लास्ट ग्रीन कलर का मन्त है, इसका बैंक निफ्टी का, यह लेवल है क्या, इसको देखे जरा आप, ठीक है, ओपनिंग देखेगी आपको इदर, 50,889, क्या है 50,889, यह, भाई आप, अब तक तो मैं 50,000, 100, 200, 300 की बात कर रहा था आपसे, अब तक जो मैंने बैंक निफ्टी का जब भी आनलसिस आपके साथ श पर अगर आपको डेली कोई भी क्लोजिंग, 50,889, जो मैंने भी लेवल आपके साथ शेर किया है, इसके उपर कोई डेली क्लोजिंग भी मिल जाती है, और SL मैंने आपका नीचे कर दिया, इस SL को यहां लगा लीजिए, और शॉट करिए, यह इस रेड कलर के दाइरे में ठीक है, थोड़ा सा उपर आया, 7-8 दिन टाइम पास किया, ब्रेकडाउन, फिर थोड़ा सा उपर आया, ठीक है, यहां टाइम पास कर रहा है, जो पैटर्न डावलप है, वो इधरी लेके आता है, अब यह आता, इसकी शुरुवात कैसे हो जाएगी, जैसे ही यह 49,100 के नी करना चाहिए, यह बड़े टाइम फ्रेम ही बोल रहा है, मैं छोटे टाइम फ्रेम की बात नहीं कर रहा हूँ, यह जो है, यह 48,000 से लेके 48,300, ठीक है, बैंक निफ्टी, कोई भी क्लोजिंग, यह जो मैंने मंतली लेवल आपके साथ शेर किया है, दिक्कत आईगी इसको, ठीक है, और 50,889, ज्यादा दूर तो है नहीं, इस लेवल के उपर अगर क्लोज कर देता है, ठीक है, नहीं कर पाता, भाई, सेल ही करना है, टार्गेट 48,300, यह है, इस लेवल के उपर क्लोजिंग आपका एसल, हिट हो जाता है, होने दीजिए, हो सकता है, जाए उस गैप क फिल करने के लिए, दुबारा करना वहां से भी शॉट ही है, ठीक है, 51,200, 300 से, वहां भी भी निटिकेगा, इस लेवल के दुबारा नीचे आता है, फिर से सहल करिए, अल्टिमेट, ना मैं 49,600 बोल रहा हूं, ना मैं 49,500 बोल रहा हूं, मैं आपको सिधा 48,500 से लेका, 48,000 क के बीच में इसका ब्रेक लगेगा, जैसे इसने यहां पर ब्रेक लिया है ना यह, यह आप डेली चाट पर जाएंगे, इसने ब्रेक कहा लिया है, इसने ब्रेक यहां लिया है, इसने एक ब्रेक यहां लिया था, ठीक है, यह तो टॉपिक अंसलिडेशन है, गिरा, इसने ब candle का move है न, आपने ये capture करना है, यहां से, ये capture करना, SL कोई भी closing 50,889 के उपर आती है, वो आपका SL है, बस simple, ठीक है, इसको follow करिएगा, बाकी देखते हैं बाद में, क्या हमें मिलता है, क्या move capture कर पाते हैं, ठीक है, और ये 4-5 दिन के अंदर अंदर हो जाना चाहिए, मतलब गिरावट जो है, breakdown जो है, यहां से consolidation जीतना मरजी होता रहे, पर जब गिरेगा न, तो ये 5-4 दिन से जाधा time नहीं लेगा, 48-5 तक आने में जाधा time नहीं ले गई है, इसको देखेगा, और cautious रहेगा थोड़ा सा, 50,889 is the level, जो आज इस बापको नजर रखनी है, नहीं इसके उपर निकलता है, नहीं, मेरे खिलाल से तो इसको sell ही करना चाहिए, banklifting को pattern इसका खराब है, it is pure sell on rise का pattern है, banklifting, वीडियो अच्छी लगी हो, like कीजिए, share कीजिए, channel को subscribe कीजिए, thank you very much.